हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बढ़िया, एकदम मस्त, जबरदस्त होंगे और अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे होंगे घर में बैठ के। ये सुविधा जब आपको उपलब्ध है तो ये सुविधा का पूरा लाभ उठा रहे होंगे, ठीक है। बाकी मैं कल्पना, आप सभी का आपके अपने ही चैनल Sarkari Pariksha पर बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी जानते हैं कि मैं आती हूँ आपके लिए टॉपिक्स लेकर हिंदी का, और एक क्लास में कोशिश करती हूँ कि वो टॉपिक आपको पूरा क्लियर हो जाए, ठीक है। लेकिन कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिनकी थ्योरी एक क्लास में हो जाती है तो दूसरे क्लास में उसके क्वेश्चंस करवा दिए जाते हैं, मतलब ओवरऑल आपको पूरा तरह से समझाया जा रहा है। जैसे हिंदी भाषा का विकास, ये जो आपका टॉपिक है ये आपको पहले ही इसकी जो थ्योरी है वो हिंदी भाषा का विकास और साहित्य का विकास जो हुआ है आपका, तो वो आपको करवाया जा चुका है, थ्योरी के थ्रू पूरा कवर करवाया गया है। इसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए ये आपकी क्लास है जो आपकी सेकेंड क्लास है, इसके मतलब पार्ट टू समझ लीजिए हिंदी भाषा और साहित्य के विकास के, ठीक है, कि भाषा का विकास कैसे हुआ और साहित्य का विकास किस क्रम में हुआ है, ये सब आपको बताया गया है। भाषा की बात की जाए तो भाषा का विकास किस क्रम में हुआ है आप सब जानते हैं कैसे हुआ है। पाली, पहले पाली भाषा, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश, फिर संस्कृत, फिर आपकी आई है हिंदी भाषा। वहीं अगर साहित्य की बात की जाए तो साहित्य का भी वही चार कालों में बांटा गया है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, फिर अपना आधुनिक काल है जो चल रहा है, ठीक है। मोटे मोटे तौर पर मैंने आपको बता दिया है, एक बार फिर से याद दिला दिया है। बाकी आप सभी को ये करवाई गई हैं क्लासेस, अगर आपने नहीं देखी है तो देख लीजिए जाके। आते हैं हम आज के प्रैक्टिस सेशन पे। सबसे पहले दिया हुआ है कि दिवसावसान का समय मेघ मैं आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे। प्रस्तुत पंक्तियों के रचनाकार कौन है? ये जो प्र, ये जो आपकी पंक्तियां हैं इनके रचनाकार कौन है, आपसे ये पूछा गया है कि इन पंक्तियों के रचनाकार कौन है, ये आप सभी को बताना है। तब आप क्या बताएंगे? महादेवी वर्मा जी, रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कौन है इन जो पंक्तियां दी हैं इनके रचनाकार कौन है, ये बताना है आप सभी को। बताइए, जल्दी बताइए। देखिए ये सब आप जानते होंगे, ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है, जो आपका फोर्थ ऑप्शन है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की ये पंक्तियां हैं। अगर बात की जाए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की तो ये आपके क्या हैं, कौन से कवि हैं? ये आपके छायावादी, छायावादी कवि हैं ये आपके। और आपको ये बताया जाए इनकी बहुत सारी कविताएं हैं, बहुत सारे उपन्यास हैं, बहुत सारा इन्होंने साहित्य रचा है, बहुत सारा साहित्य रचा है, जिनमें जो इनकी फेमस रचनाएं हैं, अगर इनकी फेमस रचनाओं की बात की जाएगी तो इनकी फेमस रचनाएं जो हैं वो हैं, सबसे फेमस है अनामिका, राम की शक्ति पूजा, राम की शक्ति पूजा, तोड़ती पत्थर, नए पत्ते, बहुत सारी इनकी रचनाएं हैं, ठीक है। फिर हम बात कर लें अगर महादेवी वर्मा जी की, या माँ रश्मि दीप शिखा, ये भी सब, ये सभी इनकी रचनाएं हैं महादेवी वर्मा जी की। और ये किस शाखा से रिलेट करती हैं, तो ये भी आपकी छायावादी शाखा से आती हैं। रामधारी सिंह दिनकर की बात की जाए, रामधारी सिंह दिनकर किसमें आते हैं, तो ये किसके आते हैं, प्रगतिवादी से, प्रगतिवादी से। सुमित्रा नंदन पंत की बात की जाए तो ये प्रकृति के सुकुमार कवि कहे गए हैं, प्रकृति के सुकुमार कवि कहे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आ जाइए। दूसरा हमारा प्रश्न है, साच बराबर तप नहीं झूठ बराबर पाप, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? ये जो पंक्ति दी हुई है इसके रचयिता कौन है, आपसे सीधे सरल शब्दों में पूछा गया है और आपको बताना है कौन है, बताइए। तो आप सब जानते हैं ये किसकी रचना है, मतलब ये पंक्तियां किसने रची हैं, कबीरदास जी ने रची हैं। कबीरदास जी किस, ये आपके भक्ति काल के, भक्ति काल के निर्गुण शाखा से बिलोंग करते थे। मलिक मोहम्मद जायसी इनकी बहुत ही प्रसिद्ध सुप्रसिद्ध रचना है पद्मावत। मीरा ये आपकी कौन, किस शाखा से, ये आपके सगुण भक्ति धारा की कृष्ण भक्ति शाखा से, ठीक है। रसखान ये भी आपके सगुण भक्ति धारा के कृष्ण भक्ति शाखा से रिलेट करते हैं। अष्ट छाप के सर्वश्रेष्ठ भक्त कवि के रूप में का नाम लिया जाता है, किसका नाम लिया जाता है बताना है। अष्ट छाप के सर्वश्रेष्ठ भक्त कवि के रूप में किसका नाम लिया जाता है? कुंभनदास, सूरदास, परमानंद, कृष्णदास, ये सभी अष्ट छाप के अंतर्गत आते हैं। लेकिन आपसे पूछा गया है कि अष्ट छाप के सर्वश्रेष्ठ भक्त कवि के रूप में, तो आप सभी जानते हैं सर्वश्रेष्ठ कवि भक्त के रूप में हमेशा सूरदास जी को याद किया जाता है, क्योंकि सूरदास जी के बारे में किंवदंती है कि ये तो अभी क्लियर ही नहीं हो पाया है ना आप क्लियर हो पाएगा कि ये जन्मांध थे या जन्म के बाद अंधे हुए, इस बात में मतभेद है लोगों में। लेकिन बोला जाता है कि अंधे होते हुए भी इन्होंने जो रचनाएं रची हैं कृष्ण जी की भक्ति में वो अद्वितीय हैं। तो इन इसी वजह से सूरदास जी को ये बोला जाता है और इन्होंने अधिकतर जो भी लिखा है अपना काव्य वो कृष्ण जी को ही समर्पित है। रामचरितमानस की भाषा क्या है? जो रामचरितमानस हम पढ़ते हैं, रामचरितमानस जो हम पढ़ते हैं, रामायण का जो रामायण आपके लिखी है, लेकिन वाल्मीकि जी ने रामचरितमानस की बात की जाए तो ये तुलसीदास जी कृत है। और इसकी भाषा क्या है? भोजपुरी है, प्राकृत है, ब्रजभाषा है या अवधी है? रामचरितमानस की भाषा क्या है सभी जानते होंगे, इसमें आपको कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं है। रामचरितमानस जी की जो भाषा है रामचरितमानस की, तो वो है अवधी, ठीक है। तुलसीदास जी ने इसे अवधी भाषा में लिखा है।
नेक्स्ट पे आते हैं, भूषण किस रस के कवि थे ये बताइए। भूषण किस रस के कवि है? भूषण आपको पता होगा रीतिकाल के कवि हैं, रीतिकाल के कवि हैं। अब आपको बताना है कि ये किस रस के कवि हैं, ये आप सभी को बताना है। भूषण किस रस के कवि हैं ये आप सभी को बताना है। बताइए भूषण किस रस के कवि हैं? देखिए ये वीर रस के कवि हैं और अगर वैसे बात की जाए तो ये रीतिकाल से रीतिकाल के कवि हैं, रीतिकाल के रीतिबद्ध शाखा के, रीतिकाल के रीतिबद्ध शाखा के कवि हैं भूषण। इनकी अगर रचना की बात की जाए भूषण की तो शिवा बावनी बहुत ही ज्यादा फेमस है, ठीक है। हिंदी का आदि कवि किसे माना जाता है? हिंदी का आदि कवि किसे माना गया है ये बताइए। हिंदी का आदि कवि किसे माना गया है ये बताएंगे आप सभी। हिंदी का आदि कवि आप सभी को बताना है कि हिंदी का आदि कवि कौन है। आप सबको पता होना चाहिए ये कौन है। स्वयंभू को हिंदी का आदि कवि माना गया है, स्वयंभू को हिंदी का आदि कवि माना गया है। सरहपा का दोहा कोश बहुत ज्यादा प्रचलित है, सरहपा का दोहा कोश बहुत ज्यादा प्रचलित है। रामचरितमानस में कितने कांड हैं? रामचरितमानस के कांडों की संख्या की बात की जाए तो आप तुरंत बता देंगे, क्योंकि ऐसा कोई नहीं होगा कि जिसने रामचरितमानस के बारे में ना सुन रखा हो या जिसके घर में ना हो ये। तो ये रामचरितमानस में कितने कांड हैं तो आपको पता है सात कांड हैं इसमें, रामचरितमानस में सात कांड हैं, ठीक है। अब वो कांड सातों आप सभी को पता होंगे तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यंग्य लेखक है? इन चारों में से आपको एक व्यंग्य लेखक के बारे में बताना है कि कौन एक व्यंग्य लेखक है, बताइए। व्यंग्य लेखक कौन है इस बारे में बात करना है हमें, बताइए। श्याम सुंदर दास, विद्यानिवास मिश्र, राहुल सांकृत्यायन, हरशंकर परसाई। तो हम बात करेंगे हरशंकर परसाई की, ये एक व्यंग्य लेखक हैं। व्यंग्य लेखक कौन है? हरशंकर परसाई आपके एक व्यंग्य लेखक हैं, ये आप सभी याद कर लीजिए। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो याद कर लीजिए। फिलहाल मैंने हिंदी साहित्य का विकास कैसे हुआ है, उसका क्रम क्या है, ये भी आप सभी को पढ़ाया हुआ है, इससे आप डिनाई नहीं कर सकते। भाषा का विकास कैसे हुआ है ये भी आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो ये आपका प्रैक्टिस सेशन है। आपका बंटी रचना की प्रधान समस्या को उजागर करने वाले विकल्प को चुनिए। एक रचना है आपका बंटी, अब किसके द्वारा लिखा गया है ये भी आपको पता होना चाहिए, तो मन्नू भंडारी का है ये, मन्नू भंडारी का है, ठीक है, मन्नू भंडारी का है ये आपका बंटी। अब इसमें बताइए किस समस्या के बारे में बात की गई है, राजनीतिक, मनोवैज्ञानिक, शिक्षा, तलाक से जुड़ी समस्या, किस समस्या को उजागर किया गया है ये आप सभी ने बताना है। कौन सी समस्या की बात की गई है आपका बंटी में? तलाक से जुड़ी बाल समस्या के बारे में बात की गई है। तलाक से जुड़ी बाल समस्या के बारे में आपका बंटी जो उपन्यास है इसमें बात की गई है। आप आपका बंटी रचना किसकी है? तो ये मन्नू भंडारी की रचना है, ये भी आप सब याद रखेंगे। हिंदी पत्रिका कादम्बिनी के संपादक कौन है? कादम्बिनी हिंदी पत्रिका, इसके संपादक कौन रहे हैं ये बताना है, बताइए।
राजेंद्र अवस्थी, रमेश बख्शी या आपके राजेंद्र यादव, दुर्गा प्रसाद शुक्ल, कौन है? हिंदी पत्रिका कादम्बिनी के संपादक बताना है तो आप सभी को पता है हिंदी पत्रिका कादम्बिनी के संपादक जो हैं वो रहे हैं राजेंद्र अवस्थी। आपका पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाइए। दिनकर किस रस के कवि माने जाते हैं? दिनकर, इनका पूरा नाम रामधारी सिंह दिनकर है। दिनकर, इनके बारे में बात की जाए तो इनका पूरा नाम है रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है, पूरे नाम की बात की जाए तो इनका पूरा नाम है रामधारी सिंह दिनकर। और आप बताइए कि किस रस के कवि माने जाते हैं दिनकर जी, जल्दी से बताइए भाई। अरे भाई वीर रस के कवि हैं और इनका पूरा नाम रामधारी सिंह है, रामधारी सिंह। ठीक है, जिनका आप उर्वशी सुनते हैं, बहुत ज्यादा फेमस, इस पर इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है 1972 में। निराला को कैसा कवि माना जाता है? अब निराला को कैसा कवि माना जाता है ये बताना है आप। निराला मतलब सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनका पेन नेम निराला है। पूरे नाम की बात की जाए तो सूर्यकांत त्रिपाठी है। अब बताइए इनका, जिनका अभी मैंने बताया था कि प्रमुख रचनाएं अनामिका, परिमल, तुलसीदास, राम की शक्ति पूजा। उपन्यास की बात की जाए तो निरुपमा, प्रभावती, निबंध संग्रह भी हैं इनके, प्रबंध प्रतिमा आदि। और इनकी जो कविताएं हैं जूही की कली और तोड़ती पत्थर बहुत ही ज्यादा फेमस है। फिलहाल आपको यहाँ पर बताना है कि निराला को कैसा कवि माना जाता है, तो कैसे कवि है? अवसरवादी, क्रांतिकारी तो नहीं ही है ये, भाग्यवादी, पलायनवादी या आपके अवसरवादी, तीन ऑप्शंस में से एक कोई ऑप्शन आपको बताना है। बताइए जल्दी से, निराला को कैसा कवि माना जाएगा? यही इसका आंसर है भाई, इन्हें क्रांतिकारी माना गया है। निराला को कैसा कवि माना जाता है? क्रांतिकारी, क्योंकि इन्होंने जो साहित्य चल रहा था, जो साहित्य चल रहा था उसमें क्रांति सी ला दी थी, तो ये क्रांतिकारी कवि माने गए हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक उपन्यास जैनेन्द्र द्वारा रचित है? बताइए। पुनर्नवा, परख, सेवा सदन, एकदा नैमिषारण्य, या आपका कौन सा इन चारों में से ऐसा है जो आपका जैनेन्द्र द्वारा रचित है? जो जैनेन्द्र द्वारा रचित है वो उपन्यास आप सभी को बताना है। पुनर्नवा, परख, सेवा सदन, नैमिषारण्य। तो आप सब जानते हैं परख, परख जैनेन्द्र द्वारा रचित है। ठीक है, परख जैनेन्द्र द्वारा रचित है। हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है? प्रताप नारायण मिश्र को, महावीर प्रसाद द्विवेदी को, बालकृष्ण भट्ट को, भारतेंदु हरिश्चंद्र को। तो अगर बात की जाए हिंदी गद्य के जन्मदाता को तो आप किसका नाम लेंगे, ये आप सब बताइए।
सब हिंदी गद्य का जन्मदाता भाई भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। आदिकाल का प्रथम युग आपका जो है वो भारतेंदु युग ही है। आदिकाल का प्रथम युग भारतेंदु युग ही है, जिसके इन्हीं के नाम पर पड़ा है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम पर, ठीक है। कवि कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी में अनुवाद किसने किया है बताइए भाई। कवि कालिदास की सात आठ रचनाएं हैं और जो सबकी सब रचनाएं बहुत ही ज्यादा फेमस हैं। इन्हें संस्कृत का शेक्सपियर कहा गया है, समझ लीजिए, ये समझ लीजिए, इन्हें इनकी तुलना जो है वो शेक्सपियर से की गई है। इनके जो आप पुस्तकें जो इन्होंने लिखी हैं वो अद्वितीय हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम उन्हीं में से एक है। बताना है आपको कि अनुवाद किसने किया है इसका। सदा सुखलाल ने, गोस्वामी विठलनाथ ने, राजा शिव प्रसाद ने या राजा लक्ष्मण सिंह ने। किसने कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद किया है? तो राजा लक्ष्मण सिंह ने। किसने किया है? राजा लक्ष्मण सिंह ने इसका अनुवाद किया है अभिज्ञान शाकुंतलम का, ठीक है। किस काल को स्वर्ण काल कहा गया है भाई? चार काल है आपको, साहित्य को चार भागों में बांटा गया है चार कालों के हिसाब से। सबसे पहले हमारा आया है आदिकाल, दूसरे नंबर पर है हमारा भक्ति काल, तीसरे नंबर पर है रीति काल, चौथा आधुनिक काल है जो अभी चल ही रहा है। आधुनिक काल में कई शाखाएं कर दी गई हैं, कई खंडों में ये बांटा गया है, जैसे भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, ऐसे करके, ठीक है। अब आपको बताना है, ये बताइए आप जल्दी से फटाफट बताएंगे। स्वर्ण काल कहा गया है, किस काल को स्वर्ण काल कहा जाएगा बताइए, आप अपना दिमाग लगाइए भाई। भक्ति काल को, भक्ति काल को, भक्ति काल को क्या कहा गया है? स्वर्ण काल कहा गया है भक्ति काल को। भक्ति काल में बहुत सारे कवि हुए हैं, बहुत सारे रचनाकार हुए हैं। सूरदास के गुरु कौन थे? रामानंद की बात की जाए या माधवाचार्य की बात की जाए या रामदास की या वल्लभाचार्य की, चारों में से आपको बताना है कि सूरदास के गुरु कौन थे। देखिए रामानंद की बात की जाए तो वो कबीर जी के गुरु थे। कबीर जी जिनको निर्गुण भक्ति शाखा का, जिनको निर्गुण भक्ति शाखा का माना जाता है और निर्गुण भक्ति शाखा से ही वो रिलेट करते हैं, क्योंकि उन्होंने ईश्वर के किसी भी रूप की उपासना नहीं की है, उन्होंने ईश्वर का निराकार रूप माना है। सूरदास के एक बहुत प्रचलित प्रश्न पूछा जाता है कि सूर कबीर जी की भाषा क्या है, तो कबीर जी की भाषा जो है वो साधुकड़ी या पंचमेल या खिचड़ी कही जाती है। अब सूरदास के गुरु का नाम की बात की जाए तो कौन थे? वल्लभाचार्य। कौन थे? वल्लभाचार्य जी सूरदास जी के गुरु थे, ठीक है। कामायनी किस प्रकार का ग्रंथ है? ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जो तैयारी कर रहा हो उसको ये ना पता हो कि कामायनी किस प्रकार का ग्रंथ है, ये भले ही ना पता हो लेकिन कामायनी किसके द्वारा लिखा गया है ये सभी को पता होगा। जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, ठीक है।
जयशंकर प्रसाद जी का है ये। ये खंड काव्य है, मुक्त का, मुक्तक काव्य है या महाकाव्य है या चंपू काव्य है? ये महाकाव्य है। कामायनी क्या है? कामायनी महाकाव्य है जो जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है। जयशंकर प्रसाद छायावादी शाखा के कवि है। छायावादी, छायावादी किसमें आता है भाई? छायावादी किसमें आता है? तो छायावादी आपके आधुनिक काल का हिस्सा है, ठीक है, आधुनिक काल का हिस्सा है। ये हो गया आपका। नेक्स्ट बताइए, गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि ने किया है? बिहारी, रसखान, घनानंद, सूरदास। किसने गागर में सागर भरने का काम किया है? किसने गागर में सागर भरने का काम किया है, ये आप सभी को बताना है। गागर में सागर भरने, ये भी आप सभी को जो भी वनडे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहा है उन सभी को ये पता होगा। गागर में सागर भरने का कार्य जो है वो हमारे बिहारी दास जी ने किया है, जो एक रीतिकाल, रीतिकाल के कवि हैं, कवि हैं। और कैसे हैं? रीतिबद्ध। इन्हें क्या कहा जाएगा? रीतिबद्ध, रीतिबद्ध, ठीक है, सॉरी रीतिबद्ध तो हमारे भूषण है, भूषण रीतिबद्ध, और ये कैसे है? रीति सिद्ध, रीति सिद्ध। बिहारी सतसई नाम से इनकी बस एक ही रचना है, बिहारी सतसई, उसमें लगभग 700 दोहे हैं। महाभोज रचना, महाभोज रचना की प्रधान समस्या को उजागर करने वाला विकल्प को चुनिए। महाभोज रचना है, उसकी प्रधान समस्या क्या थी? भ्रष्टाचार की समस्या, नारी समस्या, राजनीतिक समस्या, मनोवैज्ञानिक समस्या, बताइए। ये भी नहीं पता आप सभी को, तो भाई पता है आप सभी को ये कैसी समस्या है, इसमें किस समस्या के बारे में बात की गई, ये पता है आप सभी को? राजनीतिक समस्या। ऐसी रचनाएं जिसमें समस्याओं के बारे में मन्नू भंडारी का जो साहित्य है इसी से रिलेटेड है, ठीक है। उन्होंने जो समाज में बुराइयां, जो समाज में समस्याएं थी, उन्हीं के बारे में ज्यादा लिखा है मन्नू भंडारी जी ने, ठीक है। महाभोज भी उन्हीं की रचना है जिसमें राजनीतिक समस्या के बारे में बात की गई है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है। फिलहाल बाकी आप सभी जान सकते हैं कि आप सभी को समझ में आया है या नहीं आया है, क्या दिक्कत रही है। चलिए चलते हैं भाई अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे फटाफट चलते हैं बिना किसी देरी के।
हाँ, आ, पहला प्रश्न है हमारा ब्रजभाषा है। ब्रजभाषा कैसी, हमने आपके भाषा का बताया था, भाषा का विकास कैसे हुआ है, ये सब आपको करवाया गया है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बताइए, पूर्वी हिंदी है, पश्चिमी हिंदी है, बिहारी हिंदी है या पहाड़ी हिंदी है? ब्रजभाषा कैसी है? ब्रजभाषा कैसी है आपको बताना है। आपको पता है मैंने भाषा वाला बताया था, आपको बताया था कि भाषा की जो बोलियां हैं उनको पांच भागों में बांटा गया है, पांच भागों में बांटा गया है। कौन से पांच भाग की बात की जाए तो देखो, एक तो हो गया हमारा पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, बिहारी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, एक हो गया होगा हमारा राजस्थानी हिंदी। ठीक है, पांच भागों में बांटा गया। लेकिन अगर ब्रजभाषा की बात की जाए तो ब्रजभाषा इन चारों में से किसके अंतर्गत आती है, आपसे पूछा जाएगा ऐसा, तो आप बताएंगे ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है, ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है आपकी ब्रजभाषा। पश्चिमी हिंदी किस आपकी किस अपभ्रंश से विकसित है, किस अपभ्रंश से हिंदी भाषा आपके अपभ्रंश से विकसित है, तो किस अपभ्रंश से विकसित है आपकी पश्चिमी हिंदी, ये आपसे अगर प्रश्न पूछा जाए तब आप क्या बताएंगे, ये बताइए। ये आपके शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित, शौरसेनी अपभ्रंश से किससे विकसित है? शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित है। कौन सी? आपकी पश्चिमी हिंदी, पहाड़ी हिंदी और राजस्थानी हिंदी, ये शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित है। ये आप सभी याद रखेंगे। पूर्वी हिंदी की बात की जाए कि पूर्वी हिंदी किससे विकसित है, तब आप हमेशा बोलेंगे ये अर्धमागधी से विकसित है। वहीं अगर ये अर्धमागधी अपभ्रंश से और बिहारी हिंदी आपके जो है वो आपके है मागधी अपभ्रंश से। ठीक है, मागधी अपभ्रंश से। ये आप सब याद रखेंगे, आपको कराया जा चुका है। नेक्स्ट पे आए, मगही किस उपभाषा की बोली है? मगही जो बोली है वो किस उपभाषा की है? राजस्थानी की, पश्चिमी हिंदी की, पूर्वी हिंदी की या बिहारी की? किसकी भाषा है मगही? बताइए। मगही आपकी जो है वो बिहारी, आपकी बिहारी उपभाषा की है। ठीक है, बिहारी बोली की है भाषा मगही। मगही किस उपभाषा की बोली है? तो मगही बिहारी उपभाषा की बोली है। और आप सभी को पता है बिहारी मागधी अपभ्रंश से विकसित है, मागधी अपभ्रंश से विकसित है। और आप सब जानते हैं बिहारी के अंतर्गत आपका मगही आता है, मैथिली आता है और एक आपका भोजपुरी आता है, एक आपका भोजपुरी आता है। ठीक है, हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? हिंदी की जो खड़ी बोली है वो किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? अगर ऐसा पूछा जाएगा हमेशा आप टिक करेंगे शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई है। शौरसेनी में आती है आपकी पश्चिमी हिंदी, और इसी में आती है आपकी खड़ी बोली। पश्चिमी हिंदी में आती है आपकी खड़ी बोली, ब्रज, खड़ी बोली और ब्रज आपके किसमें आती है? ये सभी आती हैं पश्चिमी हिंदी में। कौरवी भी यही आती है, कौरवी भी इसी में आती है आपकी। कौरवी किसमें आती है? तब आप बोलेंगे कि कौरवी भी आपके पश्चिमी हिंदी का हिस्सा है, ठीक है। कौरवी, कन्नौजी और आपके जो हरियाणवी या बांगरू कही जाती है, और बता देनी हूं, लिख लीजिए आप, हरियाणवी या आपके बांगरू, कन्नौजी, ये सब आपकी किसमें आती है? हिंदी के खड़ी बोली में आती है। किसकी? हिंदी की खड़ी बोली के अंतर्गत ये आती हैं। नेक्स्ट पे पहुंचते हैं हम। भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों का पुनः संरचना की गई थी। भाषा के आधार पर राज्यों की पुनः संरचना कब की गई थी? आपसे जब ऐसा प्रश्न पूछा जाएगा तब आप क्या बताएंगे? सब जानते हैं भारतीय राज्यों की पुनः संरचना 1956 में की गई थी और आंध्र प्रदेश पहला राज्य बना था भाषा के आधार पर गठन होने के बाद, ठीक है। भारत भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ आपसे पूछ भी लिया गया है, तो यह आंध्र प्रदेश बना था। भाषाई आधार पर हो गया ये आपका। बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? बघेली बोली जो बोली जाती है इसका संबंध किस उपभाषा से है, ये आपसे पूछा गया है। बघेली, तो आप सबको बता दिया जब बघेली, अवधी और एक आपकी छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी ये आपकी किससे रिलेट करती हैं? ये आपकी पूर्वी हिंदी से, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत ये आती हैं, जो किससे विकसित है? अर्धमागधी अपभ्रंश से, अर्धमागधी अपभ्रंश से, ठीक है। पूर्वी हिंदी, बघेली, छत्तीसगढ़ी और आपकी अवधी। नेक्स्ट पे आते हैं, किस स्थिति को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? तो ये आपका जो निर्णय लिया गया था भाई, लिया गया था 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ये निर्णय लिया गया कि हिंदी को क्या बना दिया जाएगा? राजभाषा, राष्ट्रभाषा नहीं राजभाषा। ये याद रखेंगे, यहाँ पर बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है क्योंकि ऑप्शन में राष्ट्रभाषा भी दे सकते हैं कि हिंदी हमारी राजभाषा है या राष्ट्रभाषा, राजभाषा भी ऑप्शन में होता है, राष्ट्रभाषा भी ऑप्शन में होता है। तो आप एक्साइटेड होकर जल्दी से राजभाषा टिक कर, राष्ट्रभाषा टिक कर देते हैं और अपना एक नंबर गंवाते हैं। तो ये याद रखेंगे, राजभाषा है, हमारे राष्ट्र की कोई भाषा नहीं है, ठीक है।
वर्ष 1955 ईस्वी में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे, बताइए। 1955 ईस्वी में गठित हुआ था प्रथम आपका राजभाषा आयोग और इसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष कौन थे? बीजी खेर, सुनीत कुमार चटर्जी, जीबी पंत और आपके पी सुब्बरायन। तो आपके बीजी खेर थे, आप सब जानते हैं बीजी खेर थे, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या कितनी है? तो अब 22 हो गई है। लास्ट में अभी चार भाषाएं जुड़ी थी, उससे पहले तीन भाषाएं जुड़ी थी, उससे पहले एक भाषा जुड़ी थी, सिंधी सबसे पहले जुड़ी, फिर आपके नमक ट्रिक से याद रखिएगा, फिर आपके बोडोमास, बोडामास ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है, ऐसे याद रखते हैं। नेपाली, मैथिली, कोंकणी, बोडो, डोंगरी और आपकी ये संथाली, यहाँ पर आपका आ, मैथिली और एक, एक और है कोई मैनपुरी ऐसे करके कुछ है, ठीक है, याद रखिएगा ये सभी। हिंदी की आदि जननी किसे कहा गया? संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। तो हिंदी की आदि जननी हमेशा संस्कृत को कहा गया है, आप संस्कृत को ही टिक करेंगे और करेक्ट है। हिंदी की आदि जननी किसे कहा गया है? भाई संस्कृत भाषा को कहा गया है। आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन ईस्वी का आयोजन स्थल क्या था? आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन स्थल बताना है आप सभी को कि क्या था, बताइए जल्दी बताइए। ये था हमारा न्यूयॉर्क, अभी फिजी में हुआ है हमारा। कौन भारोपी परिवार की भाषा नहीं है? मराठी, गुजराती, मलयालम, हिंदी। मलयालम इनमें से आपकी भारोपी परिवार की भाषा नहीं है। मराठी इनमें से आपके भारोपी परिवार की भाषा नहीं है, ये आप सभी याद रखेंगे, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी दिवस इस दिन मनाया जाता है, भाई किस दिन मनाया जाता है? तो आप सब जानते हैं, अभी मैंने आपको बताया था। ऑप्शन पढ़ लीजिए, 11 जून, 14 सितंबर, 28 सितंबर, 10 अक्टूबर। तो आप सबको पता है कि जो हमारा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को इसको राजभाषा घोषित किया गया, तब से 14 सितंबर को प्रत्येक वर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है, 14 सितंबर को। ठीक है, कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को। याद रखेंगे ये सब पॉइंट्स। विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम क्या है? मतलब प्राकृत भाषा से पहले कौन सी भाषा आई थी ये बताना है, ये बताइए आप। प्राकृत से पहले कौन सी भाषा आई थी ये बताइए। प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम, अरे भाई प्राकृत से पहले पाली आई ना, सबसे पहले संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश या अपहट्ट कहेंगे, फिर आपकी हिंदी, सिंपल, ठीक है, सिंपल। पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही आपको क्रम बताना है। पश्चिमी हिंदी की आप सबको पता है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोलियां आती हैं, ये आप सब जानते होंगे। पश्चिमी की हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोलियां आती हैं ये आप सभी को पता होगा कि पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोलियां आती हैं। देखिए पश्चिमी हिंदी की बात की जाए तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आपके कन्नौजी आती है, ब्रज, ब्रज आती है, कन्नौजी आती है, बुंदेली आती है, हरियाणवी आती है, या जिसे हम कहेंगे बांगरू, या कौरवी या खड़ी बोली, खड़ी बोली। ये सभी पांच भाषाएं, पांच बोलियां आती हैं आपकी, पांच बोलियां आती हैं। अब बताइए कहां पर आपको देखो अवधी की बात करें तो ये कहां है? ये तो पूर्वी हिंदी का हिस्सा है, पूर्वी हिंदी। ब्रज, बघेली, बघेली आपकी क्या है? पूर्वी हिंदी। छत्तीसगढ़ी, बांगरू, इसमें छत्तीसगढ़ी क्या है? पूर्वी हिंदी। लेकिन खड़ी बोली और बुंदेली आपकी क्या है? पश्चिमी हिंदी, ठीक है, पश्चिमी हिंदी। अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली कौन सी? हमने आपको बताया था शौरसेनी अपभ्रंश से आपकी, देखिए शौरसेनी, मागधी, अर्धमागधी। शौरसेनी से आपका कौन से विकसित है? तो आपका पश्चिमी, राजस्थानी, पहाड़ी। पहाड़ी में आपकी कुमायूनी वगैरह आती है, कुमायूनी, गढ़वाली, ये सब आपकी किसमें आती है? कुमायूनी वगैरह ये भाषा किसमें आती है? ये कुमायूनी और गढ़वाली ये आती है आपकी किसमें? पहाड़ी हिंदी में, ठीक है, पहाड़ी हिंदी में। लेकिन वही बात की जाए राजस्थानी की तो मालवी, मेवाती, मारवाड़ी, जयपुरी, ढूंढाड़ी, मालवी, मेवाती, जयपुरी, ढूंढाड़ी ये आती है राजस्थानी में। मागधी अपभ्रंश से विकसित कही जाएगी तो ये होती है आपकी बिहारी, ये होती है आपकी पूर्वी। अर्धमागधी यहां पर पूछा गया है अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली, तो पूर्वी हिंदी की कौन सी बोलियां होती है? पूर्वी हिंदी की आपकी तीन बोली हैं, अवधी, अवधि, बघेली और आपकी एक और कौन सी एक और है जो, एक और कौन सी है? अवधि, बघेली, एक और है आपकी, ये आप बताइए, एक और है भाई, अवधि, बघेली और एक और कौन सी है? कुछ नहीं याद रखते आप सभी। छत्तीसगढ़ी, कौन सी आपकी? छत्तीसगढ़ी, ठीक है, ये याद रखेंगे आप, गढ़ी। ये आपकी पूर्वी है, तो अवधि, बघेली, छत्तीसगढ़ी, इसमें बघेली आ रहा है आपका। बांगरू, ब्रजभाषा ये किसकी है? पश्चिमी की, और पश्चिमी सौरसेनी से विकसित है। भोजपुरी की बात की जाए तो बिहारी है जो मागधी से विकसित है, मागधी से विकसित है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर टू वाला है आपका। देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम क्या है? देवनागरी लिपि का सही विकास क्रम क्या है? मतलब किस क्रम में लिपि विकसित हुई है देवनागरी, ये बताना है आप सभी को। सब जानते हैं, ब्राह्मी लिपि आई, फिर गुप्त लिपि आई, फिर नागरी लिपि आई, फिर देवनागरी लिपि आई। नागरी, नागरी के बाद देवनागरी आ गई, बस ऐसे याद रखिए, ब्राह्मी से शुरुआत हुई, ठीक है। विकास का सही क्रम याद रहेगा आप सभी को, कभी नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो आप सब जानते हैं चेन्नई में स्थित है। कहां पर स्थित है? चेन्नई में स्थित है। हिंदी भाषा के विकास का सही अनुक्रम क्या है? हिंदी का विकास किस क्रम में हुआ है आपको बताना है। सबसे पहले तो हमारी संस्कृत आती है, संस्कृत आती है, फिर उसके बाद कौन सी आती है? तो उसके बाद ये प्राली नहीं पाली है, प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी, ठीक है, ये है। संविधान के अनुच्छेद 351 में किस विषय का वर्णन है? संघ की राजभाषा में ये 343 में बताया गया है। उच्चतम न्यायालय की भाषा 348 में, पत्राचार की भाषा, हिंदी के विकास के लिए निर्देश यही दिए गए हैं आपके संविधान के अनुच्छेद 351 में, ठीक है। आज आपके इतने ही क्वेश्चन थे प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि इसकी थ्योरी पहले ही कंप्लीट हो चुकी है, आपको अच्छे से कवर करवाई गई है। आज भी आपके प्रश्नों के द्वारा मैंने आपको रिवाइज करवाने की कोशिश की है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप सभी एंजॉय कीजिए, ऑल द बेस्ट, और अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye, all the best, bye, thank you.